हलो मित्रों कैसे हो आप तो आज के इस वीडियो में मैं आपको रियल मी के मोस्ट पॉपिलर स्मार्टफोन डियल मी 9 और रियल मी 9 प्रो के बारे में बताने वाला हूँ एंद दोस्तों साथ में यह भी बताने वाला हूँ कि या मोबाल कब तक लोंच होंगे इनकी प्राइस कितनी होगी और क्या स्पेक्स मिलने वाला है तो यह सब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं एंद दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है मुझे इस चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर करने में मेरी मदद जरूर करें तो यह दोनों मोबाल सप्टेमबर 2021 की पांस तारीक के आसपास लौंच होंगे एंद यह कन्फरम है दोस्तों मैं इसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि शायद आपको पता ना हो लेकिन रियलमी अपने नमबर सीरीज के स्मार्टफोन साल में दो बार लौंच करती है एंद दोस्तों आपको पता ना हो तो मैं बता दूँ कि रियलमी की यह नमबर सीरीज मार्च और सप्टेमबर में ही लौंच होती है एंद फिर कंपनी ने 6 और 6 प्रो को लॉंच किया था एंद यहां मुबाइल 5 मार्च 2020 को लॉंच किये थे एंद 3 सप्टेमबर 2020 में कंपनी ने Realme 7 और 7 प्रो को लॉंच किया था एंद दोस्तो इस साल 25 मार्च 2021 में कंपनी ने Realme 8 और 8 प्रो को लॉंच किया है मरलब की इसी साल 5 सब्टेमबर 2021 के आसपास Realme 9 और 9 Pro भी लौँच होंगे तो दोस्तो यह थी लौँचिंग डेट इन दोनों मुबाइल की जो की मेरी ख्याल से कन्फर्म है एन हम बात करते हैं दोनों मुबाइल के प्राइस की तो Realme 9 की प्राइस 15,000 होने वाली है एन Realme 9 प्रो की प्राइस 18,000 के आसपास होने वाली है एन यह प्राइस भी कन्फर्म है एन दोस्तो ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Realme 3 और 3 प्रो जब लौँच हुए थे तब उनकी प्राइस 8,999 और 15,000 थी और Realme 5 और 5 प्रो की प्राइस 9,999 और 13,999 थी और 7 और 7 प्रो की प्राइस 14,999 और 19,999 थी और जब मार्च में Realme 8 और 8 प्रो लौँच हुए थे तब उनकी प्राइस 14,999 और 18,000 थी तो जब Realme 9 और 9 प्रो लौँच होंगे तो उनकी प्राइस भी 15,000 और 18,000 के आज़ पास होने वाली है बात करें इन दोनों मोबाइल के स्पेक्स की तो दोनों मोबाइल में इस बार 6.5 एंज की Full HD Super AMOLED डिस्पले मिलने वाली है 9 में 19 Hz और 9 प्रो में 120 Hz का रिफ्रेश रेट मिल सकता है और डिस्पले भी दोनों मोबाइल की 7 और 8 सीरिस के जैसी साइट पंच होल वाली मिलेगी और स्क्रिन टू बोडी रेशो 90 पसंट से ज़्यादा मिलने वाला है लुक और डिजाइन भी दोनों मोबाइल का अच्छा होगा और इस बार आपको दोनों मोबाइल में ग्लास बोडी मिल सकती है और यह दोनों मोबाइल ब्लेक, ब्लू, सिल्वर और यलो कलर में लॉंच होंगे तो दोस्तों केमेरा की बात करें 13 प्लस 8 प्लस 5 या फिर 8 प्लस 5 प्लस 5 मेगा पिक्सल के तीन केमेरा अलग से मिलने वाले है इन फ्रन केमेरा दोनों मोबाइल में 32 मेगा पिक्सल का हो सकता है और प्रोसेसर का कुछ भी कन्फरम नहीं है क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा Realme 6 Pro, 7 Pro, 8 Pro इन तीनों मोबाइल में Snapdragon 720G का प्रोसेसर दिया था तो इस बार 9 Pro के प्रोसेसर का कुछ कहे नहीं सकते लेकिन कमपनी इस बार 9 Pro में Snapdragon 778G या फिर दुसरा कोई MediaTek Demon City 900 या 1000 का प्रोसेसर दे सकती है और Realme 9 में MediaTek Demon City 810 या फिर 820 का प्रोसेसर दे सकती है वरलब कि दोस्तों Realme 9 में MediaTek का प्रोसेसर मिलेगा या तो कन्फरम है लेकिन 9 Pro में कुछ कहे नहीं सकते इसमें MediaTek का या Snapdragon दोनों में से कोई भी प्रोसेसर मिल सकता है और दोस्तो Realme 9 में 6000 इमेज की बेटरी और 50 वोट का चार्चिंग सपोर्ट मिलने वाला है और 9 Pro में 5000 इमेज की बेटरी और 65 वोट का चार्चिंग सपोर्ट मिलने वाला है मरलब चार्चिंग की स्पीड दोनों मोबाइल की अच्छी होगी दोनों मोबाइल 40 मिनिट में 100% चार्च हो जाएंगे और Realme 9, 4, 6, 8GB की RAM और 64, 128GB इंटरनल मेमरी के साथ लॉंच होगा 9 Pro 6 and 8GB की RAM और 64, 128GB इंटरनल मेमरी के साथ लॉंच होगा यह दोनों मोबाइल बहुत ही जल फ्लिप कार्ट पर अवेलिबल होने वाले हैं दोस्तो इसी मन्द के एंड तक इन दोनों मोबाइल का टीजर भी आ सकता है तो दोस्तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आपको दोनों मोबाइल से रिलेटेट कोई भी जानकारी लेनी है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो मैं आपके सवाल का जवाब जरूर दूँगा तो वीडियो एंड करते हैं और दोस्तो आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्यूंकि मैं फ्यूचर में इसी तरह के और भी इंफोर्मेटिव वीडियो लाते रहूंगा ठैन्क यू दोस्तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में